कि नमस्कार दोस्तों रिएज़केशन एकेडमी के समझ की सीड़ी प्लेलिस्ट में आप सभी लोगों का स्वागत है करवाच चौत का त्यवहार जो की पूरी भारत बर्स में बहुत ही युद्धस्तर पर जो है मनाया जा रहा है या मनाया जाने की तैयारी चल रही है तो इन इसमें ना तो इसके कारणों को बताने के लिए आये हुए हैं क्योंकि इसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है और दूसरी बात ना तो हम इसमें कोई सुफकामना देने के लिए हैं क्योंकि जब किसी वेक्त को जानकारी नहीं है तो उसके बारे में कोई सुफकामना नहीं दे सकता है लेकिन फिर भी इन में जो गद्विधिया की जाती है और जिन उदेश्यों को जो है प्राप्त करने के लिए इस तेवहार को मनाया जाता है उसके कुछ महात्रकूर जो है पहलू और पक्षों को जो है देखना समझना और वेशलेशन करना जो है मैं उचित औ प्रति एक दूसरे के प्रति जो है समान और उम्र अब बृद्धि के अफिश्ट लक्ष को प्राप्त करने के लिए इसके अंतरकत जो है ब्रत रखते हैं पूरे दिन भर कुछ खाते नहीं है साम को एक दूसरे का जो है चलनी के द्वारा जो है चेहरा देखते हैं अब इसमें तो मुझे लगता है कि पूरी तरीके से चेहरा भी असपर सुरू से नहीं दिखाई पड़ता है तो किस तरीके से जो है चलनी के द्वारा देखे गए चेहरे के प्रतिसमान बेखते करते हैं और उसको देखने से किस त न्यान की जानकारी है करके भी बताएं कि इसमें किस तरिके से अम्र प्रिध्य होती है यह री pair 2018 देखने सिक अच्छ सब्सक्राइब जो की सब्सक्राइब हमारी टीम की इन सर्भी मे उसमें से लगभग semple सब्सक्राइब में चालिस प्रतिसत महिलाएं इसलिए ये तेवहार मनाती हैं क्योंकि उनके परिवार में और लोग पहले से मना रहे हैं यदि ये महिलाएं इस तेवहार को नहीं अपनाती हैं नहीं मनाती हैं तो अन्य महिलाएं क्या कहेंगी समाज के लोग क्या कहेंगे इस दबाव के कारण से दबाओं में आ करके ऐसी महिलाएं जो करवत्षओत बृत रहती हैं, जो कि यह बताता है चीए उन को इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है और ना ही इसके उधिश्यों से उनका कोई परिच्छे है ना ही वह इसका ठनर कारण से पूरी के से जो है परचित हैं कि इसको मनाने से वास्तों में उम्र बढ़ती है या नहीं बढ़ती है दूसरी तरब जो है कर 2005 से आनवर 2005 के बाद से NCB की रिपोर्ट पर एक नजर डाला जाया है तो बहुत ही चोकाने वाले आंकड़े सामने आते हैं ने NCB यानि कि नेशनल क्राइम रिकार्ड ब्यूरो जो कि भारत में विभिन प्रकार के जो है अपराधिक गद्विकियों से सम्मंदित रिपोर्ट समय समय पर जारी करता है इसमें इस रिपोर्ट को जो है अगर देखने पर यह बात समझ में आती है कि किस तरीके से जो महिलाओं के प्रति होने वाले अपराध कार्यस्तर पर महिलाओं का सोसर्ड और महिलाओं के उपर आताइक से समधित आंकड़े जो है बढ़ती हुए जो है ग्राप के भूप में जो अड़्विक्त होते हैं जैसे जैसे समय बीत्रा वैसे वैसे इस तेवहार को मनाने वाले लोगों की संख्या में ब्रिधि हो रही है और दूसरी तरफ एंसी आर्वी की जो रिकोर्ड है व इसे किस तरीके से कहा जा सकता है जिए लोग एक दूसरे का मान सम्मान कर रहे हैं उनको उनके श्वास्त को लेकर के उनकी सिछा को लेकर के जो प्रियास कर रहे हैं इसमें पत्ति पत्नी आगर इक दूसरे के परति सम्मान बेत करना चाहते हैं तो उन्हें एक दूसरे की सम मैंыatif कुछ समझना चाहिए उसमें एक दूसरी का सहयोग करना चाहिए यह कितिकत जीवन में हो यही सइसरे के परती जह lyspect करना चाहिए महिलाके स्वास्थ को लेकर सजग रहना चाहिए और बच्ची गया किसे जोर देना चाहिए कुछ इसलिके की मेरी कि अगर आप एक दूसरे के प्रति जो है रिस्पेक्ट करना चाहते हैं ते एक दूसरे की जो समस्याओं को बाटने का प्रयास कीजिए उसमें हाथ बटाने का प्रयास कीजिए कि किस तरीके से ये समस्या निप्टाई जा सकती है और नितांत जो है इस तेवहार को मनाने से ए तो जो है समझ के परे है और जिन भी भाई और बहनों को अगर ऐसा लगता है कि उनको इसके बारे में जो कुछ ऐसी जानकारी है इसा ग्यान है इसा कारण उनको पता है तो निस्चे तोर पर कमेंट करके जरूर बताएं और अन्रोध आप लोगों से यही है कि अपने वेक्ति कि जो है सिक्षा को लेकर के जहां पर भी और जिस भी रूप में हो सके उस रूप में आप लोग परियास करने का परियास के तो इस तेवहार के संदर्व में मेरा यही जो है अपेच्छा और अनुरोध है कि एक दूसरे के भावनाओं को समझते हुए बराबरी का दर्जा हो सकता है तो काफी लंबे समय के बाद जो है समझ किसी प्लेलिस्ट में वीडियो आप लोगों के लिए अप्लोड की जा रही है और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही पुना अगले लेक्चर में एक नहीं जानकारी के शाथ मेरेंगे तब तक के लिए नमस्कार